वहीं आपको बता दें कि परिचर्चा के दौरान सीएम शिवराज सिंह चौहान भी मौजूद थे और उन्होंने भी इसको लेकर बयान दिया और उन्होंने भी कहा कि न्यायिक प्रक्रिया को और ज्यादा मजबूत करने की जरूरत है।
वैसे जब महामहिम राष्ट्रपति महोदय पधारते हैं तो मुख्यमंत्रियों को कोरोना टेस्ट पहले करवाना पड़ता है। मेरा रात में ही हुआ है महामहिम और मैं कोरोना फ्री हूं। अगर आप इजाजत दें तो कम से कम बोलते समय अगर ये हट जाए। वैसे इससे दिक्कत इतनी होती कि कई बार लोगों को पहचान भी नहीं पाते। वक्रतुंड महाकाय कोटि सूर्य संप्रभा निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्वकार्येषु सर्वदा। हमारे विचारों का ये मंथन, जो शिक्षण और प्रशिक्षण बहुत जरूरी है समय पर न्याय देने के लिए, उसके लिए आयोजित है। मैं प्रार्थना करता हूं कि ये मंथन ऐसा हो, चिंतन ऐसा हो जिससे अमृत निकले। और मध्य प्रदेश सरकार की तरफ से मैं आश्वस्त करता हूं कि मध्य प्रदेश में उस अमृत को जनता तक पहुंचाने में जिस सहयोग की आवश्यकता होगी उस पे हम कसर नहीं छोड़ेंगे। देखिए, जितनी भी व्यवस्थाएं मानव सभ्यता के उदय के बाद बनी हैं, चाहे वो राजनीतिक विचारधाराएं हो, अंततः सबका एक ही लक्ष्य है, मनुष्य कैसे सुखी हो। मुख्यमंत्री, प्रधानमंत्री, महामहिम, सारी व्यवस्थाएं, उसका केंद्र एक ही है, आम आदमी को हम कैसे सुखी कर पाएं।